प्यारे दोस्तों, आज हम आपको दुनिया का सबसे आसान तरीके से 4XLator से भगवांग गनेश जी का चित्र बनाना सिखाएंगे जी हाँ दोस्तों, आपने विल्कुछ सही सुना बस आप जल्दी से मारकर पेपर पेंसिल उठा लिजिएगा और हमारे साथ ही बनाना स्टार कर दीजिए दोस्तों यहाँ पर इस तरह आपको 4XLator लिखना होगा इसके बाद दोस्तों, इस XLator को यहाँ से ऐसे मिलाएगा इधर आप ऐसे मिला देंगे यहाँ से भी आप ऐसे सेम प्रोसेस रिपीट कर दीजिएगा रिपीट करने के बाद दोस्तों इसको हम उपर वाले पोशिण को इधर ऐसे मिलाएगे फिर यहाँ से डवल करिएगा ऐसे इससे आसान आपने अभी तक कहीं भी नहीं देखा होगा अगर आप लाट सब देखते हैं तो आपको गनेश जी का चित्र बनाने से कोई भी नहीं रोक सकता है इसको थोड़ा सा ओपर बढ़ाईए फिर यहाँ से भी ऐसे बढ़ा देजिएगा बढ़ाने के बाद दोस्तों आपसे छोटा सा कोशन भी है अगर आपको पता है बागवान गनेश जी के पिता जी का और माता जी का क्या नाम है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताईएगा फिर दोस्तों ध्यान से देखिए इधर से इसको हम ऐसे मिलाएंगे मिलाने के बाद एक बारा बड़ा सा ऐसे करते हुए इधर ऐसे मिला दीजिएगा फिर यहां पर थोड़ा सा चोटा गणाएंगे यहां पर ऐसे कर देंगे तो यह बन गया गनेशी का मुकुट दोस्तों आपको एक लाइन ड्रो करना है इसे लाइन से नीचे इधर करिएगा फिर यहां पर ऐसे जाएगा एक बार इधर ऐसे करिए फिर इधर आप ऐसे बना देंगे उपर ही दोस्तों आपको पास-पास में ही वी-वी लेटर लिखते जाना है तो यह बन जाएगा उपर वाला सीरा दोस्तों उपर वाला सीरा बनाने के बाद आजाईए इधर इसको थोड़ा सा और बढ़ाईएगा फिर यहां से भी आप आगे के साइड में बढ़ा देंगे इसको थोड़ा सा नीचे करिए यहां से भी आप ऐसे नीचे के साइड में कर दीजिएगा फिर इधर ऐसे करेंगे यहां पर ऐसे करिए और कमेंट बॉक्स में भगवान गनेश जी की जैब भी आप जरू लिखिएगा दोस्तों इसको थोड़ा सा उपर उठाईएगा उपर उठाने के बाद इसको हम डबल करेंगे तो यहां से दोस्तों आप डबल करिए और इधर ऐसे मिलाईए यहीं हो जाएगा इधर यहां पर आपको तीध बना देना है गनेश जी का तीध बनाने के बाद दोस्तों इसको आप ऐसे नीची के साइड में मिलाईए इसी तरह आप इधर भी ऐसे नीची के साइड में मिला देंगे मिलाने के बाद आपको एक You Letter लिखना है और एक Line द्रौ करदेना है इधर से भी आपको छोटी-्छोटी Line आसानी से draw करदेना है और यहां पर आउप गनेश जी काit आई बना देजिए दिखें कितना सुन्दर सा और आसानी से गनेज जी का चित्र बनके तयार हो रहा है अब इधर आप चोटी चोटी लाइने ड्रो कर देंगे